नमस्कार बंधु, ये जनवरी महीना ख़त्म होते जा रहे हैं, फरवरी महीना आ रहे हैं और इसी समय आलू का तोड़ाई शुरू हुआ है काफ़ी जगह पे। तो बिल्कुल सभी लोगों का ध्यान में रखना चाहिए कि आलू कब तोड़ाई करना चाहिए और आलू तोड़ाई का ऊपर क्या ध्यान देना चाहिए। जो लोग विशेष करके आलू अपना घर में रखते हैं और ज़्यादा समय के लिए रखते हैं, स्टोर करके, भंडारण करके, तो उन लोगों के लिए ज़्यादातर ये वीडियो है। आप ये तीन मिनट का वीडियो में जान पाएंगे कि आ, कैसे तोड़ाई करना है, किस समय तोड़ाई करना है और कैसे उसको रखेंगे तो ज़्यादा समय तक भंडारण के लिए सुविधा होगा। तो पहला चीज़ है कि जब आप आलू देख रहे हैं, आलू में फूल आना शुरू हुआ है, तो उसी समय से ये तोड़ाई का समय शुरू हो जाता है। आप आलू का तोड़ाई कर सकते हैं, बट आप ज़्यादा समय के लिए रखना चाह रहे हैं तो आपको देखना होगा फूल आ रहे हैं तो अभी तुरंत तोड़ाई करना नहीं है, आप, आपको सिंचाई बंद कर देना है। उसी समय से उसमें सिंचाई देना नहीं है और धीरे-धीरे क्या होगा, ऊपर का जो तना का पोर्शन है, ये तना का पोर्शन सूख जाएगा। सूखने का बाद में आपको कम से कम एक हफ्ता छोड़ देना होगा, उसके बाद आप उस आलू को तोड़ाई करिए।
तना को जल्दी सुखाने के लिए कोई लोग ये तना को काट देते हैं।
इस समय में क्या होता है ना, आलू जो होता है, आलू का ऊपर में एक छिलका बन जाता है। ये आप आलू को दिख रहे हैं, इसमें जो इसका जो छिलका है, ये छिलका बना ही नहीं है, एकदम हल्का सा बना है, इसका अंदर में जाके वो है। तो आप जो तना है उस तना को सूखने के लिए देंगे और सूखा नीचे अंदर बिना सिंचाई में लगभग एक सप्ताह से दो सप्ताह रह जाएगा, तो इसका अंदर एक छिलका बन जाएगा। इस छिलका को बनने से क्या होता है, अंदर में जो आलू का अंश है इसको ज़्यादा समय तक प्रोटेक्ट करता है और ये ज़्यादा समय तक भंडारण कर सकते हैं, ये सड़ता नहीं है। बट आपका ये छिलका नहीं रहता है तो ज़्यादा समय तक वो प्रोटेक्ट नहीं कर पाते हैं और सड़ जाता है। और आप उसके बाद उसको तोड़ाई करने का बाद में कुछ समय आप छोड़िए उसको, एक जगह पे, हवादार जगह पे छोड़ दीजिए कम से कम एक दिन। उसके बाद उसमें बोरिक्स मिला दीजिए, दो ग्राम पर लीटर पानी में घोल के उसको पूरा ये में मिला के रख दीजिए। तो बाद में जो अंकुरण हो जाता है आलू में वो नहीं होता है और बीज सड़ता नहीं है, आलू सड़ता नहीं है, ये ज़्यादा समय तक चल जाता है। ये जो आलू का खेत है देख रहे हैं, ये अभी एक्चुअली रेडी नहीं हुआ है थोड़ा तोड़ाई के लिए। इसमें आप देखेंगे तो कुछ फल आ जाएगा, बट वो अच्छा नहीं होगा, वो पक्का फल नहीं होगा, पक्का फल होना चाहिए।
आप ज़्यादा समय तक उसको भंडारण कर सकते हैं।
आप इस खेत को देखेंगे तो इसमें एक्चुअली देखिए बीमारी लग गया था, इसमें लेट ब्लाइट या पाला जो बोलते हैं वो आया था। तो बेसिकली इसी टाइप का आपका तना का ऊपर परसेंट सूखने का बाद में ये इस टाइप का एक हफ्ता या दो सप्ताह छोड़ देंगे तो उसके बाद आप तोड़ाई कर सकते हैं। तोड़ाई करेंगे तो ये अच्छा होगा।
जल्दी में वीडियो का कंक्लूजन करते हैं कि जब फूल आया है आलू में तब से तोड़ाई कर सकते हैं। फूल आने के बाद सिंचाई बंद कर देना है। बंद करने के बाद तना को सूखने के लिए छोड़ देना है दो हफ्ता करीब। उसके बाद उसको तोड़ाई करना चाहिए। तोड़ाई करने के बाद हवादार जगह में उसको पसार के रखना चाहिए। उसके बाद उसमें बोरिक्स पाउडर मिलाने का बाद में हम लोग भंडारण कर सकते हैं, तो ज़्यादा दिन तक ये भंडारण चलेगा।
तो आलू किस समय तोड़ाई करना चाहिए और कैसे तोड़ाई करना चाहिए और कैसे रखना चाहिए, इसके लिए वीडियो यहाँ तक ही है। आपको इस वीडियो से कुछ जानकारी दे पाया हूँ तो ज़रूर इस वीडियो को लाइक करें। आप चैनल में नया है तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब।